हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है refractive errors. रेफ्रैक्शन की बात करें तो जो रेटिना पे लाइट रेज आके फोकस करती है और जिसकी वजह से हम देख पाते हैं उस प्रोसेस को बोलते हैं रिफ्रैक्शन। नाउ अगर हम refractive errors की बात करें तो refractive errors एक ऐसी प्रॉब्लम होती है जिसमें जो लाइट रेज है वो रेटिना पे फोकस नहीं कर पाती है और इसके अलावा ये कहाँ फोकस करती है, या तो रेटिना के फ्रंट साइड में या बैक साइड में, और इस वजह से पर्सन में क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ब्लर्ड विजन। ओके, तो रेफ्रैक्शन हमारी आईज की एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें रेटिना पे लाइट रेज आके फोकस करती है जिस वजह से हम देख पाते हैं। बट refractive errors में क्या होता है, जो लाइट रेज आईज के अंदर एंटर करती है वो रेटिना पे फोकस नहीं करती है, इसकी बजाय ये कहाँ फोकस करती है, या तो फ्रंट साइड में रेटिना के या बैक साइड में, जिसकी वजह से क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ब्लर्ड विजन या कि यानी कि पर्सन को धुंधला दिखाई देता है। अब इसके टाइप्स की बात करें तो फर्स्ट वन है इमेट्रोपिया। इमेट्रोपिया का मतलब होता है नॉर्मल विजन, यानी पर्सन का जो नॉर्मल विजन है जिसमें लाइट रेज नॉर्मली रेटिना पे आके फोकस कर रही है तो उस टर्म को क्या बोलेंगे, इमेट्रोपिया। अब नेक्स्ट वन है एमेट्रोपिया। एमेट्रोपिया का मतलब होता है एबनॉर्मल विजन, यानी ऐसी कंडीशन जिसमें जो लाइट रेज है वो रेटिना पे आके फोकस नहीं कर रही है, या तो फ्रंट में पड़ रही है या बैक साइड में पड़ रही है, तो उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, एमेट्रोपिया। अब जो एमेट्रोपिया की कंडीशन है इसको फर्दर सब टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट वन है मायोपिया, सेकंड वन है हाइपरमेट्रोपिया, थर्ड वन है एस्टिग्मेटिज्म और फोर्थ वन है प्रेसबायोपिया। फर्स्ट वन बात करें मायोपिया की, तो मायोपिया को एक और नाम से बोला जाता है short sightedness. Okay, in this condition light rays are focused in front of the retina. जैसा कि मैंने आपको बताया था refractive errors में या तो फ्रंट में लाइट लाइट रेज पड़ती है रेटिना के या बैक साइड में पड़ती है। तो मायोपिया कंडीशन में क्या होगा, जो लाइट रेज है वो फोकस कहाँ कर रही है, रेटिना के फ्रंट साइड में। इस वजह से पर्सन में क्या प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, पर्सन दूर के ऑब्जेक्ट्स क्लियरली देख नहीं पाएगा, यानी पर्सन को दूर का जो है क्लियरली दिखाई नहीं देगा। ये जो है मायोपिया ये दो टाइप का हो सकता है, congenital myopia and pathological myopia. अगर मायोपिया की कंडीशन बर्थ से ही प्रेजेंट है पर्सन में तो उसको तो बोलेंगे कंजेनाइटल, बट अगर इन द लाइफ यानी लाइफ प्रोसेस में कभी भी अगर ये कंडीशन एराइज हुई तो उसको क्या बोलेंगे, पैथोलॉजिकल मायोपिया। नेक्स्ट जो मायोपिया की कंडीशन है इसको ट्रीट करने के लिए कॉन्केव लेंसेज का यूज किया जाता है।
ओके, जो मायोपिया कंडीशन है उसको ट्रीट करने के लिए कौन से लेंस दिए जाते हैं? कॉनकेव लेंसेज। नेक्स्ट वन जो टाइप है वो है हाइपरमेट्रोपिया। इस कंडीशन को लॉन्ग साइटनेस भी बोला जाता है। इसमें क्या होता है, जो लाइट रेज होती है वो रेटिना के बैक साइड में फोकस करती है। इस वजह से पर्सन में क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है, पर्सन पास के ऑब्जेक्ट्स क्लियरली नहीं देख पाता है, यानी कि पर्सन को पास की चीज़ें क्लियरली नहीं दिखती है। अब जो हाइपरमेट्रोपिया कंडीशन है इसको ट्रीट करने के लिए कॉन्वेक्स लेंसेज का यूज़ किया जाता है। थर्ड वन है एस्टिग्मेटिज्म। ये कंडीशन में जो लाइट रेज होती है वो रेटिना पे दो पॉइंट्स पे आकर पड़ती है। कहने का मतलब ये है कि अदर कंडीशंस में तो जो लाइट रेज है वो एक ही पॉइंट पे फोकस कर रही थी, बट इस कंडीशन में क्या होगा कि जो लाइट रेज है वो दो पॉइंट पे आके फोकस करेगी। जैसा इस डायग्राम में आप देख रहे हैं, ये जो लाइट रेज एंटर कर रही है एक तो यहाँ पे आके पड़ रही है और एक यहाँ पे आके पड़ रही है। तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं? एस्टिग्मेटिज्म। इस कंडीशन में क्या होता है, पर्सन को विजन प्रॉब्लम होता है और इसके साथ हेडेक की शिकायत भी रहती है। अगर पर्सन किसी एक ऑब्जेक्ट पे फोकस करता है तो उसमें हेडेक ज़्यादा हो देखने को मिलता है। अब जो एस्टिग्मेटिज्म की कंडीशन है इसको ट्रीट करने के लिए सिलेंड्रिकल लेंसेज का यूज़ किया जाता है। फोर्थ वन है इसके बाद प्रेस बायोपिया। प्रेस बायोपिया की जो कंडीशन होती है ये एज रिलेटेड कंडीशन होती है, यानी कि जो पर्सन्स की एज धीरे धीरे बढ़ती जाती है उनमें प्रेस बायोपिया देखने को मिल सकता है। और ये कंडीशन क्यों एराइज होती है? क्योंकि एज के साथ जो लेंस की इलास्टिसिटी होती है वो डिक्रीज होती जाती है। ओके, नेक्स्ट इसके बाद जो पॉइंट है, पेशेंट में unable to seize nearly object clearly, यानी कि इस कंडीशन में पर्सन पास के ऑब्जेक्ट देखने में सक्षम नहीं होता है, उसको पास की चीज़ें क्लियरली दिखाई नहीं देती है। इस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए कॉन्वेक्स लेंसेज का यूज़ किया जाता है, जो लेंसेज मायोपिया में यूज़ हो रहे थे, सॉरी हाइपरमेट्रोपिया में यूज़ हो रहे थे। सो ये refractive errors of eye की कंडीशन कंप्लीट हो गई। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट करके पूछिए। Thank you.